Hello everyone, welcome to our channel join MNS Academy. आज के वीडियो में हम ल्यूसेंट बुक का टॉपिक एट करने वाले हैं। इसके पहले मैंने सेवन टॉपिक आपको कवर करवा दिए, अगर आपने वो नहीं देखा तो I would suggest you कि please go and watch that. उसकी एक प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके देख सकते हो, आपको बाकी के जो सेवन टॉपिक्स हैं वो दिख जाएंगे। आज जो करने वाले टॉपिक वो है mineral and their production in world. तो मिनरल्स जो हैं वो कहाँ कहाँ उनका प्रोडक्शन होता है वो हम देखने वाले हैं। काफ़ी छोटा सा टॉपिक है लेकिन अगेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इससे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए थे। इवन हर सेट में इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था पिछले बार ट्वेंटी ट्वेंटी में, इसलिए ये आपको टॉपिक अच्छे से लर्न करना है। सो, इस तरीके से कुछ बुक में दिया हुआ था। मिनरल का नाम यहाँ लिखा है, वो first place, second place and third place. सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कहाँ होती है, उसके बाद कहाँ और उसके बाद ये उस सीक्वेंस में दिया हुआ है, ठीक है। और ये वर्ल्ड का है, इंडिया का नहीं। ऑल्सो जो पेज नंबर पूछते हैं, पेज नंबर मैं नहीं बताती बिकॉज़ हर किसी की बुक में ये अलग अलग दिया हुआ है। जो ये मेरे पास अभी है latest edition है, अगर आपके पास है तो पेज मैच करेगा, अगर नहीं करेगा तो आप सीधा ये टॉपिक देखो जाके, आपके जो इंडेक्स है वहाँ पे टॉपिक देखो और आपको मिल जाएगा वो। स्टार्ट करते हैं। पहला है आयरन। जो ये आयरन मिनरल है ये सबसे ज़्यादा फर्स्ट प्लेस जो है चाइना पे, तो सबसे ज़्यादा ये चाइना में मिलता है, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में एंड उसके बाद ब्राज़ील में। नाउ आयरन के जो ओर होते हैं उसको क्या बोलते हैं हम, हेमेटाइट बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, चाइना की कैपिटल एंड करेंसी क्या है? चाइना की कैपिटल है बीजिंग एंड यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो है युआन। ऑस्ट्रेलिया में क्या चलता है? ऑस्ट्रेलिया में चलता है डॉलर और यहाँ का कैपिटल है कैनबेरा। नेक्स्ट है ब्राज़ील। ब्राज़ील का ब्राज़ीलिया होता है कैपिटल और यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो होती है रियाल। नेक्स्ट है कॉपर। कॉपर सबसे ज़्यादा पाया जाता है चिली में, देन पेरू एंड चाइना। तो देखो आयरन है या कॉपर है उसका एक ही ओर नहीं होता है, बहुत सारे ओर होते हैं और इस टाइप के क्वेश्चन भी आते हैं को नाम दे दिया जाता है और पूछते हैं कि ये किसका ओर है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इमेज लगाई हुई थी, यहाँ पे कुछ ओर्स हैं जैसे लेड का, एल्युमिनियम का, कॉपर का, जिंक का, आयरन का, और ये इनके ओर के नाम है, लेकिन ये सिर्फ एक एक है। ये अगर मैं करवाऊंगी तो आपको एक पूरा अलग से ही टॉपिक करवाना पड़ेगा क्योंकि एक आयरन के ही काफ़ी सारे ओर्स होते हैं, कॉपर के ही काफ़ी सारे ओर्स होते हैं। अभी आते कंट्रीज़ पे, तो चिली है। चिली का कैपिटल एंड करेंसी क्या होता है? चिली का कैपिटल होता है सैंटियागो एंड यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो होती है पीसो। पेरू का कैपिटल है लीमा एंड यहाँ पे करेंसी चलती है soul. China I covered already here, okay. Next is manganese. Manganese again China में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, देन साउथ अफ्रीका में एंड ऑस्ट्रेलिया में। यहाँ पे चाइना आपका कवर हो गया, ऑस्ट्रेलिया भी हो गया, साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका की कैपिटल होती है केप टाउन और यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो होती है rand, R A N D, rand, okay. Next is bauxite. Bauxite Australia में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, देन ब्राज़ील में एंड देन चाइना में।
वन मोर थिंग नोटिस किया, चाइना में ऑलमोस्ट अभी तक हमने जितना भी पढ़ा सारे ओर पाए ही जाते हैं, ठीक है, सारे मिनरल्स चाइना में दिखे रहे हैं हमको, है ना। ऑल्सो अगर आप लिख रहे हो तो कैपिटल एंड करेंसी तो साथ में लिखते ही जाओ, बिकॉज ये तो एक शॉर्ट टॉपिक है, इससे तो क्वेश्चन आता ही है। नेक्स्ट इज जिंक, ये देखो स्पेलिंग गलत दी है, जिंक सी होगा यहाँ पे। जिंक अगेन चाइना में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, देन ऑस्ट्रेलिया में एंड पेरू में। पेरू की कैपिटल मैंने अभी आपको बता दी ना, लीमा, और यहाँ पे करेंसी क्या चलती है, soul. Next is gold, gold सबसे ज़्यादा चाइना में पाया जाता है, then Australia and then USA. तो यूएसए यहाँ पे नहीं हुआ था अभी तक। यूएसए की जो कैपिटल होती है वो होती है वॉशिंगटन डीसी एंड यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो है dollar. Next is silver, silver सबसे ज़्यादा मेक्सिको में पाया जाता है, फिर पेरू में एंड थर्ड नंबर पे चाइना में। कोल, कोल सबसे ज़्यादा चाइना में पाया जाता है, देन यूएसए में एंड देन इंडिया में। तो अभी यहाँ पे फर्स्ट टाइम इंडिया आया, ठीक है, वो भी इंडिया थर्ड प्लेस पे है पूरे वर्ल्ड के हिसाब से कोल में, ठीक है। अच्छा, मुझे ये कमेंट करके बताओ कि इंडिया के कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा कोल का प्रोडक्शन होता है। वर्ल्ड के हिसाब से तो इंडिया थर्ड पे है, लेकिन इंडिया के अंदर स्टेट में फर्स्ट नंबर पे कौन सा स्टेट है जिसमें कोल सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होता है। अगला है यूरेनियम, ये सबसे ज़्यादा पाया जाता है कजाकिस्तान में, देन कनाडा में एंड ऑस्ट्रेलिया में। कजाकिस्तान की कैपिटल क्या है, नूर सुल्तान, और यहाँ पे करेंसी जो चलती है वो है tenge, T E N G E. Next is Canada, Canada की कैपिटल है ओटावा और यहाँ पे करेंसी चलती है dollar. Next is mineral oil, mineral oil सबसे ज़्यादा रशिया में पाया जाता है, देन सऊदी अरेबिया में एंड यूएसए में। रशिया का कैपिटल है मॉस्को और यहाँ पे जो करेंसी चलती है उसको बोलते हैं रूबल। सऊदी अरेबिया का कैपिटल है रियाद और यहाँ पे जो करेंसी चलती है उसको बोलते हैं रियाल। यूएसए हमने कवर कर लिया। नेचुरल गैस, नेचुरल गैस सबसे ज़्यादा पाया जाता है रशिया में, देन यूएसए में एंड देन कनाडा में। So as I told you कि बहुत सारे ओर्स होते हैं। सो मैंने यहाँ पे कुछ ओर्स की इमेज लगाई हुई है, जैसे ये है मैग्नेसाइट, ठीक है, ये है चारकोपायराइट। तो ये सारे ओर ना उन्हीं मिनरल से ही आए होते हैं। ये है बॉक्साइट, ये है गैलेना, ये है native copper, this is rainbow pyrite. पता नहीं आपको दिख रहा है कि नहीं, इसमें बहुत डिफरेंट से कलर्स हैं लाइक रेनबो, इसलिए इसका नाम भी रेनबो पायराइट रखा गया है, ठीक है। फिर ये है मैग्नेटाइट, देन ये है एंटीमनी का ore, this is hematite, jasper, tiger eyes, मतलब बहुत सारे हैं। इतने तो आपसे ऑब्वियसली याद नहीं होंगे, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं ना उनके एक बार देख लेना। और इसमें जैसे जो मिनरल्स दिए हुए हैं तो ये सारे इंपॉर्टेंट मिनरल्स ही हैं, तो इनके आप एक बार देख लेना इनके कौन कौन से ओर्स होते हैं, उतना मोर देन इनफ है।
और क्वेश्चन सीधा ऐसे नहीं आएगा कि बॉक्साइट जो है ये सबसे ज़्यादा कहाँ प्रोड्यूस होता है, ऐसे भी पूछ सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा क्या प्रोड्यूस होता है, कौन सा मिनरल सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो किसी तरीके से भी पूछ सकते हैं, आपको बस याद रखना है। अगर आपने ये पढ़ा है तो आराम से आपको हो जाएगा, क्योंकि आपको सिर्फ तीन कंट्रीज़ ही तो याद करनी है। एक आपको मिनरल याद करना है, उसके साथ तीन कंट्रीज़ याद करनी है। ये तो हो गई बात वर्ल्ड की। आपको इंडिया का भी एक बार देख लेना, बुक में दिया नहीं हुआ है, मेरे को टाइम मिलेगा तो मैं करवा दूँगी अलग से, क्योंकि बुक के सेशन में जो ये चल रहा है बीच में मैं इंटरप्ट नहीं करना चाहती। अभी मैं जो सिर्फ बुक का है वही करवा रही हूँ। नाउ क्वेश्चंस फॉर यू. तीन मिनरल्स के यहाँ पे नाम लिखे हैं, आपको इनके first, second and third place बताना है। First is iron, second is uranium and third is bauxite. इन तीनों का आपको first, second and third place बताना है। Hopefully you all will write your answers. So अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ उसको लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Also, if you haven't joined our Telegram channel, must do. This will be very helpful for you. And you can also follow us on our Instagram page. Thanks for watching. See you all in the next video.